चार दिन सिर्फ ये चार दाने दूध में उबालकर पी लो। सौ साल तक बुढ़ापा, कमजोरी, अनिद्रा, थकान, कमजोर आँखें, शुगर रोग, कोलेस्ट्रॉल, पेट के रोग, मोटापा और ये दिल से जुड़ी बीमारियाँ आपको कभी नहीं होंगी। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी nuskhe को बनाकर दिखाएँगे जिसका प्रयोग करके आप अपने शरीर को निरोगी बना सकते हैं और अपने शरीर की हर तरह की कमजोरी का बिल्कुल जड़ से इलाज कर सकते हैं। दोस्तों अपने शरीर की कमजोरी को बिल्कुल जड़ से खत्म कर सकते हैं। दोस्तों आपने सिर्फ इसके ये सिर्फ चार दाने दूध में उबालकर इनका सेवन करना है हर रोज सुबह खाली पेट, और यदि आप ऐसा करेंगे तब आपको इसके चमत्कारी रिजल्ट दिखाई देंगे और आपके शरीर की कमजोरी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी और आपके शरीर में सांड जैसी ताकत आ जाएगी, आपका शरीर फौलादी बन जाएगा। दोस्तों आपको कभी बुढ़ापा नहीं आएगा, आपकी उम्र बढ़ने की प्रक्रिया रुक जाएगी, क्योंकि इससे हमेशा आपके चेहरे पर ग्लो बना रहेगा। आप 50 साल की उम्र में भी 25 साल के दिखाई देंगे। इतना चमत्कारी है इस nuskhe का सेवन। और दोस्तों खिलाड़ियों के लिए तो, जो भी खिलाड़ी हैं उनके लिए तो ये नुस्खा एक वरदान की तरह है, क्योंकि इसके अंदर ऐसे गुण पाए जाते हैं जो उनकी शारीरिक क्षमता को बढ़ाने का काम करते हैं और जो खिलाड़ियों के लिए बहुत अधिक जरूरी है और खिलाड़ियों को ये दिल के रोगों से भी बचा कर रखते हैं। दोस्तों क्या आपको अनिद्रा की समस्या है और आप इस अनिद्रा की बीमारी को दूर करने के लिए या नींद लाने के लिए इन गोलियों का, इन दवाइयों का सेवन करते हैं, तो दोस्तों आपके लिए यह नुस्खा एक वरदान की तरह काम करेगा और आपकी इस अनिद्रा की बीमारी का बिल्कुल जड़ से इलाज करेगा। और दोस्तों इस अनिद्रा की बीमारी के कारण जो आपके शरीर में डेढ़ सौ तरह के रोग लग जाते हैं, आप उन सबसे बच जाएँगे। दोस्तों आपको अपने शरीर में एक्टिवनेस दिखाई देगी। दोस्तों आपका शरीर कभी थका थका नहीं रहेगा, क्योंकि ये आपके शरीर की थकावट का इलाज करेगा, आपके शरीर की कमजोरी का इलाज करेगा। और वैसे भी हमें थकान और आलस तभी आता है जब हमारे शरीर के अंदर किसी चीज की कमी हो। दोस्तों क्या आपकी आँखों पर चश्मा लगा हुआ है और आप अपनी आँखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं और इस आँखों के चश्मे से छुटकारा पाना चाहते हैं, तो दोस्तों तब भी आपको इस nuskhe का सेवन करना चाहिए। बस आपने इस nuskhe का सेवन सुबह खाली पेट करना है और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आपको इसके चमत्कारी रिजल्ट दिखाई देंगे। आप इस nuskhe के साथ यदि आँखों की रोशनी के लिए इसको लेना चाहते हैं तब इसके साथ आप चार बादाम भी इसके साथ सेवन कर लीजिए, इसी दूध में उबालकर, इन चार दानों के साथ ही। दोस्तों क्या आपको डायबिटीज की बीमारी है और आप अपने इस डायबिटीज की बीमारी को कंट्रोल में करना चाहते हैं और इसके कॉम्प्लिकेशन से भी बचे रहना चाहते हैं, तो दोस्तों आप इस काढ़े का, इस nuskhe का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि डायबिटीज रोगियों की जो मुख्य परेशानी होती है वो होती है इसके कॉम्प्लिकेशन की, और उस कॉम्प्लिकेशन में भी जो मुख्य होती है वो होती है शरीर की कमजोरी। और दोस्तों ये नुस्खा आपके शरीर की कमजोरी को बिल्कुल जड़ से खत्म कर देगा और आपके शुगर लेवल को तो कंट्रोल करने का काम करेगा ही करेगा। दोस्तों क्या आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है और आप अपने बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल का इलाज करना चाहते हैं, अपने इस बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को सही करना चाहते हैं, तो दोस्तों आपको इस nuskhe का सेवन हर रोज करना चाहिए, क्योंकि इस nuskhe के इन चार दानों को दूध में उबाल कर पीने से आपके शरीर में जो बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ था वो बिल्कुल सही हो जाएगा और आपको कभी हार्ट ब्लॉकेज या heart attack का सामना नहीं करना पड़ेगा। यानी ये नुस्खा कोलेस्ट्रॉल, हार्ट ब्लॉकेज और heart attack का इलाज करेगा और आपके दिल को मजबूत करने का काम करेगा। इतना चमत्कारी है ये नुस्खा। दोस्तों इस nuskhe को हर रोज लेने से आपका पाचन तंत्र मजबूत बन जाएगा और यदि आपका पाचन तंत्र मजबूत होगा तब आपको पेट से जुड़ा कोई भी रोग नहीं होगा, ना ही आपको पेट में गैस, कब्ज या acidity की समस्या आएगी। दोस्तों क्या आपका मोटापा बढ़ा हुआ है और आप अपने पेट की चर्बी को कम करना चाहते हैं या इस सभी बीमारियों का कारण इस मोटापे को कम करना चाहते हैं, तो दोस्तों आपने इसका सेवन हर रोज सुबह खाली पेट करना है, बट आपने इसके अंदर मिश्री डालकर इसका प्रयोग नहीं करना है, विदाउट मिश्री के ही इसका प्रयोग करना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे कि आपके पेट की चर्बी मक्खन की तरह पिघल जाएगी और आप बिल्कुल स्लिम और फिट बन जाएंगे। इतना चमत्कारी है ये नुस्खा। तो चलिए दोस्तों जानते हैं इस nuskhe को बनाने के लिए आवश्यक सामग्री के बारे में। दोस्तों इस nuskhe की जो आवश्यक सामग्री है वो है दोस्तों बड़ा गोखरू। दोस्तों ये बड़ा गोखरू बहुत अधिक चमत्कारी है और आयुर्वेद में इसको महाऔषधि के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इससे हमारे शरीर को बहुत सारे चमत्कारी फायदे होते हैं। दोस्तों हमारे शरीर की कमजोरी से लेकर दिल तक की हर बीमारी का इलाज इस बड़े गोखरू के पास है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि आपने इस nuskhe का प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है, एक गिलास दूध को लेकर आग पर उबलने के लिए रख देना है। अब आपने इन चार गोखरू के दानों को लेकर इनको अच्छी तरह से कूटकर इसमें डाल देना है और अब आप इसमें अपने स्वाद के लिए मिश्री मिला सकते हैं। यदि आपको डायबिटीज है तब आपको मिश्री नहीं मिलानी है और यदि आप अपने मोटापे को कम करना चाहते हैं तब भी आपको मिश्री का प्रयोग नहीं करना है। और यदि आप आंखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं तब आप इसमें चार बादाम भी डाल सकते हैं और वैसे भी आप बादाम इसमें मिला सकते हैं। तो दोस्तों आपने इस दूध को तीन उबाल देने हैं और तीन उबाल देने के बाद आपने इस दूध को आग से नीचे उतार लेना है और छानकर इसका सेवन हर रोज सुबह खाली पेट करना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आपको इसके चमत्कारी नतीजे दिखाई देंगे और आपका शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा। आपके शरीर की हर तरह की कमजोरी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज ही इस nuskhe को अपने घर पर बनाएं और इस nuskhe का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें। अपने शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ा दें, क्योंकि ये नुस्खा आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को भी बढ़ा देगा, जिससे आप बहुत तरह की बीमारियों से बचे रहेंगे। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी आज ही इस nuskhe को अपने घर पर बनाकर प्रयोग कीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।